हेलो फ्रेंड्स, पिछले वीडियो में हमने निफ्टी के फाइव मिनट चार्ट में समझा था, यहाँ से जो वेव फाइव का बाउंस है वहाँ पे ये शार्प बाउंस को हम थ्री मान रहे थे और ये डिक्लाइन को फोर, और यहाँ से हमने फिफ्थ का प्रोजेक्शन निकाला था thirty eight to sixty one percent. इस रेंज में जो है हम एक लास्ट बाउंस एक्सपेक्ट कर रहे थे। ओवरऑल इस पूरे वेव फाइव का थर्टी एट परसेंट भी eighteen thousand three twenty eight पे आ रहा था, राइट। तो इसके ऊपर हम एक्सपेक्ट कर रहे थे इस रेंज में फाइनल बाउंस जो है लास्ट बाउंस हो सकता है और वहाँ से फिर हमें एक शार्प डिक्लाइन देखने को मिल सकता है। निफ्टी में आज स्लाइटली गैप अप ओपनिंग देखने को मिला और उसके बाद ये रेंज भी अचीव हुई। इसके ऊपर निफ्टी ने 18,344 के अराउंड हाई लगाया और वहीं से हमें एक डिक्लाइन देखने को मिला। तो जैसे ही निफ्टी ने ये 38% का लेवल अचीव किया, यहीं पे हमने पुट जो है वो बाय कर लिए थे निफ्टी में और बैंक निफ्टी में, दोनों पे इसी लेवल के अचीव होते ही हमने पुट को बाय कर लिया था। यहाँ पे पोजीशन के ऊपर अगर नज़र डालें तो बैंक निफ्टी का जो पुट हमने बाय किया था वहाँ पे 9000 जो है वो ऑलरेडी बुक कर लिया, लेकिन निफ्टी में जो पुट बाय किए थे हमने 200 पे वो अभी भी होल्ड पे है। हालांकि यहाँ पे 275 का निफ्टी के पुट ने हाई लगाया था, लेकिन वो अभी भी हमने होल्ड पे रखा है। ये एक फिन निफ्टी का भी ट्रेड है, ये एक्चुअली, अ, हीरो ज़ीरो वाला ट्रेड था, ये भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। इस वाले ट्रेड के लिए अगर हम ऑर्डर बुक में जाते हैं तो यहाँ पे फिन निफ्टी का हमने यहाँ पे 20 लॉट बाय किया है। इसमें अगर आप डिटेल में देख-, देखेंगे तो मैंने यहाँ पे बारह बज के पाँच मिनट पे ये 20 लॉट बाय किए थे, राइट। यहाँ पे अगर हम फिन निफ्टी का मैं आपके सामने चार्ट ओपन कर देता हूँ, यहाँ पे अगर हम देखें तो बिल्कुल इसी कैंडल पे, राइट, अ, बिल्कुल आज का जो टॉप था उसी कैंडल पे हमने वो पुट बाय किए थे, तो थ्री रुपीज़ थर्टी पैसे पे ट्वेंटी लॉट बाय किए थे, राइट। और वो हमने जो है अलग-अलग प्राइस पे बुक कर लिए, राइट। यहाँ पे, अ, पाँच लॉट जो है ग्यारह रुपये पे, दस लॉट जो है बीस रुपये में और, अ, पाँच लॉट जो है वो थर्टी फोर पे हमने बुक किए थे, राइट। ये बैंक निफ्टी वाला पुट जो है जो हमने, अ, टू सेवनटीन पे बाय किया था उसमें टू नाइन्टी पे हमने एग्जिट कर लिया, और निफ्टी वाला जो है टू ज़ीरो वन पे हमने बाय किया था वो अभी भी होल्ड पे ही है। अभी आज फिर से हम निफ्टी के टू ओवर चार्ट से अगर शुरुआत करें तो यहाँ पे वन टू थ्री फोर और फिफ्थ जैसा कल भी हमने डिस्कस किया था कि ऑलरेडी एक्सटेंडेड जोन में ही ट्रेड कर रहा है और हमें ये फिफ्थ ही लग रहा है। तो इस पूरे बाउंस का रिट्रेसमेंट 23 टू 61% की रेंज में हमें एक डिक्लाइन देखने को मिल सकता है, जो कि करेक्टिव भी हो सकता है और अगर ये वेव सी है तो इम्पल्सिव डिक्लाइन भी हो सकता है।
वेव फाइव जो है वो एक्सटेंडेड है, इसलिए हमें यहाँ तक का शार्प डिक्लाइन भी देखने को मिल सकता है, ये भी हमने डिस्कस किया था। अभी एक बार फिर से इस वेव फाइव को अगर हम स्मॉलर टाइम फ्रेम में देखें आज, तो हमें आज ये ऑलरेडी लग रहा है कि ये वन टू थ्री और फोर कंप्लीट हो चुके हैं और फिफ्थ का जो प्रोजेक्शन जो हमने कल डिस्कस किया था वो भी मिनिमम प्रोजेक्शन ऑलरेडी अचीव हो चुका है। तो यहाँ पे मोस्ट प्रोबेबली जो है वेव फाइव पूरा हो चुका है और यहाँ से हमें इस रेंज में 23 टू 61 परसेंट वाली रेंज जो हमने डिस्कस की थी उस रेंज में डिक्लाइन देखने को मिल सकता है। अभी इमीडिएट मूव के लिए यहाँ से जो हाई से जो डिक्लाइन है उसको अगर हम स्मॉलर टाइम फ्रेम में देखें तो ये निफ्टी का थ्री मिनट चार्ट है। थ्री मिनट चार्ट में जो डिक्लाइन है ये हमें एक इम्पल्सिव डिक्लाइन लग रहा है और इस पूरे इम्पल्स का अगर हम रिट्रेसमेंट निकाल लेते हैं, इसको हम ए और वन मान लेते हैं और बी और टू का अगर रिट्रेसमेंट निकाले तो 23 टू 61 परसेंट की रेंज आ रही है 18,256 से लेके 18,300। तो ये निफ्टी के लिए रेजिस्टेंस रेंज है। 18,300 के ऊपर ट्रेड करता है तो ही निफ्टी पॉजिटिव हो सकता है, अदरवाइज इस रेंज में से डिक्लाइन जो है फिर से कंटिन्यू हो सकता है। और मिनिमम ये जो डिक्लाइन है उसका हम 100 टू 123 परसेंट का डिक्लाइन जो है वो इस रेंज में से एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अभी के लिए ये जो बाउंस है वो हमें नहीं लग रहा है कि करेक्टिव है और यहाँ पे पूरा हो चुका है, राइट। तो ये वाला जो मूव है उसको अगर हम स्मॉलर टाइम फ्रेम में देखें तो ये निफ्टी का वन मिनट चार्ट है। वन मिनट चार्ट में ये बाउंस को देखें तो ये हमें एक बाउंस इंपल्सिव लग रहा है ए, और वेव बी जो है या तो यहाँ पे पूरा हो चुका है या तो फिर इस रेंज में या तो फिर ये लो के अराउंड भी आ सकता है, राइट। इस रेंज में ये पूरा हो सकता है और वहाँ से फिर ये वेव सी का बाउंस 61 परसेंट के अराउंड आ सकता है और वहाँ से फिर जो है हमें एक डिक्लाइन देखने को मिल सकता है। तो वन मिनट टाइम फ्रेम में लग रहा है कि ये अभी भी जो है करेक्टिव वेव चल रहा है और करेक्टिव वेव में ए कंप्लीट हो चुका है और बी मेरे ख्याल से यहाँ पे कंप्लीट होने के बाद सी इस रेंज में पूरा होगा और वहाँ से फिर से हमें एक शार्प डिक्लाइन देखने को मिल सकता है। तो निफ्टी में फ्रेंड्स जो भी सिनेरियो था हमने समझने की कोशिश की है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।